शादी में ननद का पेट खराब। कविता की ननद सरोज बहुत मोटी थी, उसे खाने का बहुत शौक था। मोटापे की वजह से उसकी शादी भी नहीं हो रही थी। अरे सरोज, क्या हर समय खाती रहती हो? थोड़ा तो अपने वजन पर ध्यान दो। इतनी मोटी लड़की से कोई शादी करना पसंद नहीं करेगा। नहीं होती शादी तो ना हो, मुझे अच्छा अच्छा खाना पसंद है और मुझे अपने मोटापे से कोई दिक्कत नहीं है। अरे तुझे दिक्कत नहीं है पर हमें तो है ना। तेरी शादी मोटा होने की वजह से ही तो नहीं हो रही ना। पर सरोज पर कोई फर्क नहीं पड़ता और वो अलमारी से चिप्स निकाल कर खाने लगती है। अरे माँ जी कोई बात नहीं, अभी ज्यादा उम्र तो है नहीं दीदी की, जब तक शादी लायक होंगी अपने आप ही समझ जाएंगी। हाँ पर चिंता तो होती ही है। तभी अंदर से सरोज बोलती है, मुझसे पहले तो भैया की शादी होगी ना, उसे भी तो बोलो पतला होने के लिए। अरे वो लड़का है, उसे कोई कुछ नहीं बोलेगा। वैसे भी कल एक परिवार आ रहा है मिलने, उनकी हाँ ही समझो। जल्द ही कविता के देवर प्रभात की शादी पक्की हो जाती है। शादी वाला दिन भी आ जाता है। अरे ये बहुत सही हुआ भाभी, अब मैं हर वो चीज खा सकूंगी जो माँ मुझे खाने नहीं देती। अरे दीदी, वो आपकी भलाई के लिए ही कहती हैं, आप उनकी बात का बुरा मत माना करो। बस इतना कहकर कविता काम में लग जाती है और सरोज कुछ अच्छा सा खाने का ढूंढने लगती है। वो बिना सोचे समझे मीठे पर नमकीन, उसके ऊपर मलाई वाला दूध, उसके ऊपर फल, एक के ऊपर एक सब खाने लगती है और फिर ढेर सारा पानी पी लेती है। थोड़ी देर में उसे अपने पेट में कुछ अजीब सा लगने लगता है। अब ये पेट में अजीब सी गुड़गुड़ क्यों हो रही है? पेट कुछ खराब खराब सा लग रहा है। वो फटाफट बाथरूम की तरफ भागती है। अरे क्या हुआ, कहाँ भागी जा रही हो आप? कहीं कुछ अच्छे खाने की खुशबू आ गई क्या? <laughs> इतना कहकर कविता मजाक में हंसने लगती है, पर सरोज भागती है बाथरूम की तरफ। लगता है पेट खराब हो ही गया, पर कोई बात नहीं, दवाई ले लेती हूँ, ठीक हो जाएगा, फिर कुछ और खा लूंगी। घर में रौनक सी लगी होती है, सारे रिश्तेदार आए हुए होते हैं। वो सरोज को डांस के लिए बुलाते हैं। अरे सरोज, इकलौते भाई की शादी है, कहाँ यहाँ वहां घूमती रहती है? यहाँ आ जरा हाथ बटा, देख तो सही कि कौन सा काम कैसे हो रहा है। सरोज अपना पेट पकड़े पकड़े उनके पास जाती है, पर किसी को एहसास नहीं होने देती, क्योंकि उसे पता होता है कि उसको ही ताने मारे जाएंगे। हाँ हाँ, बस आ ही रही थी, वो मैं बाहर की सजावट देखने गई थी। इतनी ही देर में कविता सबके लिए लस्सी लेकर आती है। सरोज से रहा नहीं जाता और फिर वो एक गिलास भर कर लस्सी पी लेती है। उसके पेट में फिर गुड़गुड़ होने लगती है। वो फिर बाथरूम की तरफ जाने लगती है, पर रिश्तेदार उसे डांस के लिए खींचने लगते हैं।
अरे अरे, हाथ छोड़िए, आ रही हूँ, रुकिए तो। अरे सरोज, इधर भी आओ। अभी थोड़ी देर में भाई के ससुराल वाले आते होंगे नेग लेकर। जा, तैयार हो जा, तू दुल्हन की बहन है, नज़र टिकी होंगी तुझ पर। कुछ देर में घर में और मेहमान आने लग जाते हैं। उसके भाई के ससुराल वाले ढेर सारी मिठाइयाँ और विदेशी फल लाते हैं। ये सब देखकर तो सरोज के मुँह में पानी आ जाता है। सरोज की नज़रें उन पर से हट ही नहीं रही होती। अरे दीदी, आइए ना, बैठिए हमारे पास। अरे हाँ आओ ना, तुमसे भी बहुत बातें करनी है। कुछ सीक्रेट बातें बताओ ना अपने भाई के बारे में। हाँ हाँ आती हूँ। मैं वो वो मैं वो मैं कह रही थी कि मैं ये मिठाइयाँ अंदर रख दूँ क्या? खराब हो जाएँगी, शादी का घर है ना। अरे शादी के घर में तो मिठाइयाँ अंदर नहीं, बाहर ही होनी चाहिए, जिससे सब आते जाते खाते रहे। सबका मुँह मीठा होते रहना चाहिए। हाँ लेकिन बच्चे भी मस्ती कर रहे हैं ना, कहीं कोई लात ना मार दे। सरोज इसी ताक में होती है कि वो वहाँ से प्लेट किसी बहाने उठा ले और फिर विदेशी फल खा ले। जब उसे कुछ समझ में नहीं आता तो वो बस चुपचाप सब कुछ उठाकर अंदर ले जाती है और जाते ही सब चीज़ों पर टूट पड़ती है। हम्म, आहा, उफ, ऐसे फल तो कभी ज़िंदगी में नहीं खाए। अच्छा हुआ अभी मेरे हाथ लग गई। माँ और भाभी तो मेहमानों में बांट देती। उफ, ओ, ये पेट में दर्द क्यों हो रहा है फिर से? अभी थोड़ी देर पहले तो दवाई ली थी, बाद में देखा जाएगा। अभी तो ये खा ही लेती हूँ, फिर सब खत्म हो जाएगा। उसका मुँह और हाथ धड़ाधड़ चल रहे थे। वो आधी प्लेट खत्म कर चुकी थी, पर रुकने का नाम नहीं ले रही थी। इतनी देर में कविता की आवाज़ आती है। अरे सरोज दीदी, वो शगुन की प्लेट लेकर कहाँ चली गई? माँ जी मुझ पर चिल्ला रही हैं, कहाँ ढूंढूं उन्हें? जैसे ही सरोज को कविता आती दिखती है, वो प्लेट छोड़कर दूसरे कमरे में चली जाती है। जैसे ही कविता देखती है कि प्लेट में से आधा सामान गायब है, वो समझ जाती है कि उसकी पेटू ननद ने खाया है। वो उसी सामान को ठीक से करके ले जाती है जिससे किसी को ज़्यादा पता न चले। अरे कविता, सरोज को देखा क्या? कह रही थी पेट दर्द कर रहा है, पता नहीं क्या हो गया उसे। कविता उसे धीरे से वो प्लेट दिखाती है जिसमें सामान आया था और जो सरोज चट कर गई थी। प्रतिमा भी समझ गई। ये कोई बात हुई कि भाई के ससुराल से आया सामान न किसी ने देखा न चखा और ये सरोज सब चट करके बैठ गई। पेट खराब नहीं होगा तो क्या होगा? यहाँ सारे नेक शगुन करने हैं और वहाँ मैडम बाथरूम के चक्कर ही लगा रही हैं। प्रतिमा बड़बड़ करने लगती है और सरोज का इंतज़ार करने लगती है कि कब वो आए और काम शुरू हो, पर देर हो जाती है। सरोज दिखती ही नहीं है। अरे कविता, सरोज को लेकर आओ, देखो कहाँ है। सरोज थोड़ा सोचती है और सीधे बाथरूम की तरफ़ जाती है। वो बाथरूम का दरवाज़ा खटखटाती है और सरोज को आवाज़ लगाती है। अरे सरोज दीदी, अंदर आप है ना? मुझे पता है आप ही हैं। अंदर से सरोज की धीमी सी आवाज़ आती है। हाँ भाभी, वो पेट खराब है, बस अभी आती हूँ।
इतनी देर में प्रतिमा भी आ जाती है। सरोज जब इतना हजम नहीं होता तो खाती क्यों हो? भाई की शादी चल रही है या मज़ाक चल रहा है? वहाँ सब लोग तुम्हारी राह देख रहे हैं कि बहन आए तो भाई के काम हो, और यहाँ बहन को खाने पीने से ही फुर्सत नहीं है। शादी के घर में पेट खराब करके बैठी हुई है। थोड़ी देर में वो बाहर आती है और भाई के नेक शगुन करने लगती है। थोड़ी देर सब वहीं बैठते हैं। वेटर तरह तरह की चीज़ें सबके लिए ला रहे होते हैं। सरोज की ज़ुबान फिर लपलपाने लगती है। वो एक जूस का गिलास उठाई रही होती है कि उसकी माँ उसे गुस्से में देखती है। वो डर के मारे गिलास रख देती है। अब वो अपनी माँ की नज़रों से हटकर बैठती है। थोड़ी देर में वेटर कोल्ड ड्रिंक्स लेकर आता है। अब सरोज खुद को रोक नहीं पाती। वो झट से एक गिलास उठाकर कोने में जाकर पीने लगती है। प्रतिमा उसे वहाँ भी देख लेती है। सरोज, कुछ तो शर्म करो। शादी का घर है, तुम दूल्हे की बहन हो। सब देख रहे हैं तुम्हें कि तुम क्या क्या कर रही हो। देख रहे हैं तो देखते रहे माँ, हम तो लड़के वाले हैं, कोई हमें कुछ नहीं कह सकता। दिन ढलने लगता है। शादी के फेरे, विदाई, रिसेप्शन सब खत्म होने लगता है। अगला दिन होता है। घर में नई बहू आती है और खूब रौनक लगी होती है, पर सरोज कहीं दिख नहीं रही होती। फिर से सब सरोज को ढूंढ रहे होते हैं। प्रतिमा और कविता दोनों एक दूसरे को देखते हैं और उठकर बाथरूम के पास जाकर आवाज़ लगाते हैं। सरोज, तुम अंदर हो ना? और अंदर से सरोज की आवाज़ आती है। हाँ मैं बस आ रही हूँ, पेट थोड़ा सा खराब लग रहा है। एक बहू की तीन सास। अब ये क्या बात हुई भला? एक बहू की तीन सास, ऐसा कहाँ होता है? तो भैया मॉरल ऑफ़ the story ये है कि कुछ भी हो सकता है। जैसे हर किसी को शादी की खुशी रहती है, वैसी ही खुशी साक्षी को भी थी। शादी करके गोरी खूबसूरत लड़की साक्षी अपने पति रमेश के साथ अपने ससुराल चली आती है। साक्षी का गृह प्रवेश होता है। साक्षी के ससुराल में उसके स्वागत के लिए उसकी एक नहीं, बल्कि तीन तीन सास खड़ी थी। सुजाता, दामिनी और कोमल। अब ये देखकर साक्षी के होश उड़ जाते हैं।
सुजाता दामिनी कोमल, अपनी बहू साक्षी का स्वागत करो।
<laughs> आजा मेरी बहू। अरे बिल्कुल चाँद का टुकड़ा है मेरी बहू तो। रुक जाइए, साक्षी मेरी बहू है, इसीलिए इसका स्वागत मैं करूँगी। ये क्या बात हुई? मैं साक्षी की तीसरे नंबर की सास हूँ, इसीलिए छोटी होने के नाते मैं साक्षी बहू का स्वागत करूँगी। साक्षी की बड़ी सास मैं हूँ, इसीलिए साक्षी बहू पर सबसे ज़्यादा हक मेरा है। ऐसे कैसे हक है? हम क्या फालतू हैं क्या? हम भी दर्पण की पत्नियाँ हैं और रमेश हमारा भी बेटा है। फिर क्या था? तीनों में हो जाती है बहस शुरू। ये देखकर साक्षी के होश उड़ जाते हैं। अरे बाप रे, ये क्या हो रहा है? मेरी तीन तीन सासें, ये कैसे?
अरे अरे, रुक जाओ तीनों। अरे, मेरी बात, अरे, चुप हो जाओ सबके सब।
दर्पण की आवाज़ सुनकर सुजाता, दामिनी और कोमल तीनों खामोश हो जाते हैं।
एक भी आवाज़ नहीं निकलेगा। चुप हो जाओ सबके सब। मछली बाज़ार बना के रख दिया है घर को।
अरे मेरी तीन तीन माँ, आप सब एक साथ साक्षी का स्वागत कीजिए ना।
तीनों मिलकर एक साथ एक लाइन में खड़ी हो जाती हैं और साक्षी का स्वागत करके उसे घर में ले आती हैं। ये देखकर साक्षी के होश उड़ जाते हैं। अरे बाप रे, जब स्वागत मेरा इतना भयानक है तो आगे की ज़िंदगी कैसी होगी? रमेश बेटा, जाओ, साक्षी बहू को लेकर अपने कमरे में जाओ, दोनों थक गए होगे ना? रमेश साक्षी को लेकर अपने कमरे में आता है। रमेश, ये सब क्या है? इस घर में मेरी तीन तीन सास कैसे? ससुर जी की तीन तीन पत्नियाँ हैं क्या?
हाँ साक्षी, पिताजी की तीन पत्नियाँ हैं।
क्या? पर क्यों? मतलब मेरा मतलब ऐसे कैसे?
साक्षी, कोमल माँ, दामिनी माँ और सुजाता माँ, ये तीनों सगी बहनें हैं। जब पिताजी के लिए लड़की देखने गए तो पिताजी को दामिनी माँ पसंद आई और दादाजी को सुजाता माँ और दादी माँ को कोमल माँ पसंद आई थी। अब ये देखकर पिताजी, दादाजी और दादी माँ तीनों में वही बहस होने लगी थी। तभी दामिनी माँ, कोमल माँ और सुजाता माँ के पिताजी बलराम नाना जी ने अपनी तीनों बेटियों की शादी पिताजी के साथ करवाने का सोच लिया था। नाना जी ना दादी माँ को नाराज़ करना चाहते थे, ना दादाजी को और ना ही पिताजी को, क्योंकि दादाजी ने नानी जी पर बहुत एहसान किए थे और इसी की वजह से पिताजी की शादी तीनों बहनों के साथ हो गई।
हाँ, क्या? बाप रे, ये तो पूरी फ़िल्म की कहानी है। अरे तो रमेश, आप इन तीनों में से किसके बेटे हो?
एक के भी नहीं, ये तीनों मेरी सौतेली माँ हैं।
ये सुनकर साक्षी के होश उड़ जाते हैं। क्या? अरे बाप रे, यहाँ तो एक के बाद एक पत्ते खुल रहे हैं। तो आप किसके बेटे हो? चौथी पत्नी के?
अरे नहीं नहीं साक्षी, मैं एक अनाथ हूँ। पिताजी और तीनों माँ ने मुझे गोद लिया था। तब से तीनों माँ ने मिलकर मेरी परवरिश की। उन्होंने कभी अपनी संतान पैदा नहीं होने दिए। ये सोचकर कि उनका प्यार मेरे लिए कम ना हो जाए।
रमेश की ये सारी बातें सुनकर साक्षी का सर चकराने लगता है। थोड़े समय बाद रमेश सो जाता है, पर साक्षी जागती रहती है। देखते ही देखते सवेरा हो जाता है। साक्षी बहू, जा, जल्दी मेरे लिए चाय बना दे। जी माँ जी, अभी बनाती हूँ। साक्षी रसोई में जाती है, तभी दामिनी वहाँ आती है। साक्षी बहू, मुझे एक गिलास दूध गर्म करके ला दे बाहर। जी, अभी लाती हूँ। इतना कहकर दामिनी बाहर सुजाता के पास आकर बैठ जाती है। तभी कोमल रसोई में आती है। साक्षी बहू, मेरे लिए चाय और दो तेल के पराठे बना दे। मैं बाहर बैठी हूँ, जल्दी ला। कोमल भी बाहर अपनी बहनों के पास जाकर बैठ जाती है। बाप रे, ये तीनों की फरमाइशें तो अलग अलग हैं। पता नहीं साक्षी, अब क्या होगा तेरा? साक्षी फटाफट तीनों के लिए चाय, दूध और तेल के पराठे बनाकर एक साथ बाहर लाती है। साक्षी बहू, चाय बनाने में इतना समय लगता है क्या?
माँ जी, दोनों माँ जी के लिए मैं चाय पराठे और दूध गर्म कर रही थी, ये लीजिए। एक बात कान खोलकर सुन ले साक्षी बहू, तुम्हारी बड़ी सास मैं हूँ, इस हिसाब से तुम्हें सबसे पहले मेरा कहना मानना चाहिए। जब पहले मैंने तुम्हें चाय को कहा तो तुमने पहले मेरे लिए चाय ले आना था, बाद में इन दोनों का काम करना था। ये क्या बात हुई सुजाता बहन, आप हर बात में क्या अपना बड़कपन दिखाती रहती हो? हम छोटे क्या फालतू हैं? साक्षी बहू, तू पहले मेरा कहना मानना, बाद में बाकियों का, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अरे अरे अरे, ये क्या बात हुई भला? तुम दोनों बड़ी हो तो क्या अपनी मनमानी चलाओगी? साक्षी बहू, कल से सबसे पहले मेरे लिए चाय नाश्ता ले आना। फिर क्या था, तीनों बहनों में फिर से बहस शुरू हो जाती है और बेचारी साक्षी फिर से हैरान हो जाती है। इसी तरह कई दिनों तक चलता रहा। साक्षी की तीनों सास साक्षी से खाना भी अलग अलग बनवाने लगी, उससे अलग अलग करके घर के काम करवाने लगी। पहले मेरा काम पहले मेरा काम करके तीनों ने साक्षी को परेशान करके रख दिया। साक्षी बेचारी उस घर में नौकर की तरह अपनी तीनों सास की गुलामी करने लगी। उसका नींद, चैन, सुकून हर चीज खत्म हो चुका था। साक्षी को अपने ससुराल में सांस लेना भी दुश्वार हो चुका था। वो अपनी तीनों सास के काम करते करते और उनके कहर से परेशान हो चुकी थी। एक दिन रात में साक्षी अपने कमरे में रोती बैठी थी। तभी रमेश साक्षी से कहता है,
अरे क्या हुआ साक्षी? रो क्यों रही हो?
रमेश, ये कैसे घर में शादी करके आ गई मैं? मेरी तीनों सास ने तो मेरा जीना मुश्किल कर रखा है। एक कहती है पालक की सब्जी बनाओ, एक कहती है गोभी की सब्जी बनाओ और एक कहती है दाल रोटी बनाओ। अरे तीनों की अलग अलग फरमाइशें पूरी करते करते मैं परेशान हो चुकी हूँ। एक कहती है मैं बड़ी हूँ तो पहले मेरा काम करो, दूसरी कहती है मेरा करो, तो तीसरी कहती है मैं छोटी हूँ तो पहले मेरा करो। अरे क्या मैं कोई नौकर हूँ, कोई मशीन हूँ जो लगातार काम करती ही जाऊँ? बस अब बहुत हो गया, अब मैं अपने मायके जा रही हूँ हमेशा के लिए। अगर मुझे पता होता मेरे ससुराल में मेरे ससुर जी ने पत्नियों की दुकान खोल रखी है तो मैं कभी आपसे शादी नहीं करती।
साक्षी, तुम्हें घर के काम करने में भी इतना मुश्किल लग रहा है? अरे मेरी तीनों माँ के बारे में तुम ऐसा सोचती हो, उनका काम करना भी तुम्हें इतना मुश्किल लगता है? अरे जाओ अपने मायके, किसे ये धमकी दे रही हो? जाओ निकलो यहाँ से।
हाँ हाँ जा रही हूँ। साक्षी और रमेश के चिल्लाने की आवाज सुनकर सब वहां आ जाते हैं। तभी साक्षी घर से जाने लगती है। ये देखकर दर्पण और उसकी तीनों पत्नियां साक्षी को रोक देती हैं। अरे क्या हुआ साक्षी बहू, क्यों घर से जा रही हो? क्या हुआ रमेश बेटा? तभी रमेश सबको सारी बात बताता है।
अगर इसे इतना ही मुश्किल लग रहा है घर के काम करना तो जाइए यहाँ से।
अरे नहीं नहीं रमेश बेटा, इसमें बहू की कोई गलती नहीं है। ये बेचारी तो अब तक वही करती आ रही थी जो हम इससे कहते आ रहे थे। हम तीनों इस बेचारी अकेली साक्षी बहू से नौकर की तरह घर के काम करवाने लगे। हम बहनों की लड़ाई में हमने ये सोचा ही नहीं कि ये बेचारी साक्षी का जीवन तो नौकर की तरह हो गया। हमें माफ कर दे साक्षी बहू, हम आज के बाद कभी तुम्हें परेशान नहीं करेंगे।
हाँ साक्षी बहू, हमें अपनी गलती का एहसास हो गया है। हमें माफ़ कर दे, हमने तेरे साथ बहुत गलत किया बहू। तीनों बहनें साक्षी से माफ़ी मांगती हैं और साक्षी को रोक लेते हैं। उसके बाद तीनों बहनों ने साक्षी को परेशान करना ही छोड़ दिया और वो तीनों साक्षी के साथ एक हंसता खेलता जीवन बसर करने लगे और साक्षी का काम में हाथ बटाने लगे।